आने वाले चुनाओं में हर मतदाता को उसके पसंद के उम्मेदवार को चुनने का हग मिले इसके लिए निर्वाचन विभाग ने कहीं नवाचार किये है इस बार नेत्रहिन मतदाता भी अपनी पसंद के उमेदवर को चुन पाएंगे नेत्रहिन मतदाताओं के लिए निर्वाचन विभाग यहाँ परिवर्तन लोकत अंत्र के पर्वा में खास माना जा रहा है आने वाले दिसम्बर में राजस्थान विदान सबा चुनाओं में पहली बार हर प्रदेश के सबी मतदाता केंद्रा दुरुष्टी हिन मतदाताओं के लिए सुगम मतदान की व्यवस्ता की गई है राजस्थान में चुनाओं आयोब में EVM मशिन के ब्रेन लिपिक का विकल्प रखा गया है जिसके तव अतनेत्र हिन मतदाताओं को अपने मनपसन प्रतेश को वोड़ देना असान होगा बाडमेर जिला निर्वाचन अधिकारी शिवप्रसात मदन नकाते के मतबिक दुरुष्टी हिन मतदाता बटन को प्रतोल कर अपने मन मतबित प्रतेश को मतदान कर सकेंगे उनके मुताबिक बाडमेर और राज्यों में पहली बार दुष्टीन मतदताओं के लिए ब्रेल लिपी की विवस्ता की गई है उन्होंने कहा कि भूत तक नेत्रहिन आसानी से पहुच सके इसके लिए सबी विवस्ता की गई है पाडमिर में जहां नेत्रहिन मतदताओं की संक्या 3174 है इसके सरवादिक नेत्रहिन मतदता सिवाना विदान सबा में है सिवाना में 634 मत दाता है एक तरब जहां नेत्रहिनों के लिए EVM में किया गया परिवर्दन लोका तंत्र के इस परवा में नेत्रहिनों की इशत प्रतिशक भागेदारी सुन निचित करने का काम करेगा नेत्रहिन मत दाता सुखदेव के मुताबिक अब तक नेत्रहिन मत दाता चहा कर भी खुद की पसंद के उमिद्वार को वोट नहीं कर सकता था लेकिन अब EVM में किये गए बदलाव से उन्हें उनका हग दे दिया गया है उमिद्वार को अपना मत दे सकते हैं इससे पहले असी सुखदा नहीं थी उससे क्या नुकसान होता था उससे सर ये नुकसान होता था कि आमें कोई भी हमारा साइड़ेट साथ ही होता था साथ ले जाता और वो अपने मन पसंद के हम केंड़ी डेट को बहुत दिलाता था निवाट नुबाग न नई फैसलिट दी उससे फाइदा होगा था सर बहुत हमें फाइदा होगा इसको प्ले हिंसारा मैं खुसी है ठीक है बतलब आप अपना में नुजार था इसमें भी अलग-अलग केटेगरीज है जो लोकोमोटिव डिसेबिलिटी है जिनको चलने फिरने में दिकत रहे हैं ऐसे लोगों के लिए विशेश करके हम गाडियों का इंतजाम कर रहे हैं ब्रेल लिपी के संबन में अलरेड़ी नहीं मशीनों में इन बिल्ट ही सिस्टम आया हुआ है तो उस वज़े से भी वो चीजे काफी सयोग में होगी और जो ट्राइसेकल्स है वो भी हम मददाता के अंदर पे सुनिचित करें कि वहां पर पहुंचे विशेश करके जहां प प्रावदान किया हुआ है कि कितने नंबर पर आकड़े उसके लिखे हुए और उसको बताया जाता है